अभी कुछ दिन पहले हमारे देश के अंदर एक तस्वीरें वायरल हुई थी। उन तस्वीरों में डेड बॉडीज़ पाई गई थी नदी के किनारे, या फिर कुछ डेड बॉडीज़ को बालू के नीचे दबाया गया था। जब ये तस्वीरें सामने आई थी तो पूरे देश के अंदर बहुत बवाल हुआ था। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन उठता है कि क्या हमारे देश के अंदर ऐसा कोई भी कानून नहीं है जो बात करता हो डेड बॉडीज़ के राइट्स के बारे में, उनकी क्रीमेशन के बारे में, और सुप्रीम कोर्ट का इसके बारे में क्या कहना है। तो ये सब बातें आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश संधू आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जब ये तस्वीरें बाहर आई थी, बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स ने इन तस्वीरों को कवर किया था, तो पूरे देश के अंदर बहुत बवाल हुआ था। और बवाल होने के बाद जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट को और स्टेट गवर्नमेंट्स को नोटिस इशू किए थे, और जहां पे बात की गई थी डिग्निटी ऑफ डेड बॉडीज़ के बारे में। उन्होंने वहां पे कहा कि सुप्रीम कोर्ट की, हाई कोर्ट की ऐसी बहुत सारी जजमेंट्स हैं जहां पे बात की गई है डिग्निटी ऑफ डेड पर्सन्स की, डिग्निटी ऑफ डेड बॉडीज़ की। तो आज की वीडियो के अंदर हम सबसे पहले समझते हैं सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स को, कि सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में क्या कहता है। उसके बाद हम कानूनों को समझेंगे कि हमारे देश के अंदर ऐसे कौन से कानून हैं, किस तरह के सेक्शंस हैं जो बात करते हो डिजीज पर्सन के राइट के बारे में। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत बड़ी जजमेंट है जो कि आई है 1989 में। केस का नाम है Parmanand Kataria versus Union of India. और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर कहा कि जो आर्टिकल 21 है हमारे संविधान का, जहां पे बात की गई है right to life and personal liberty की, जो आपका राइट टू लाइफ है, इसके अंदर right to fair treatment, right to live dignity, इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे कहा कि जो राइट ऑफ ह्यूमन डिग्निटी है वो एक्सटेंड करता है डेड पर्सन के लिए भी, कि जो डेड बॉडीज हैं उनकी जो क्रीमेशन है वो डिग्निटी के साथ होना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर कहा। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि the state must have show some respect towards dead bodies, towards dead person. ये सुप्रीम कोर्ट का इस केस के अंदर कहना था। सेकेंड केस हमारे पास आता है आश्रय अधिकार अभियान वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। ये केस है 2002 का, और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर कहा कि जो डिग्निटी है डेड बॉडीज की, दैट मस्ट बी मेंटेन्ड। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि स्टेट की ड्यूटी बनती है, स्टेट की ऑब्लिगेशन बनती है कि जो डेड पर्सनस हैं, जो डेड बॉडीज़ हैं, उनका डिसेंट बरियल जो है वो उनका डिसेंट क्रीमेशन किया जाए एज देयर रिलीजियस बिलीफ्स, उनका वो होना चाहिए, विद डिग्निटी होना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर कहा। डिफरेंट हाई कोर्ट्स की भी जजमेंट है, मैं सबको यहाँ पे कोर्ट नहीं करूँगा। एक जजमेंट आई है बॉम्बे हाई कोर्ट की, Pradeep versus state of Maharashtra 2020 की जजमेंट है। यहाँ पे बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा कि जो आपका राइट टू डिसेंट बरियल है डेड बॉडीज के लिए, वो इंक्लूडेड है आर्टिकल 21 में। ये जजमेंट है बॉम्बे हाई कोर्ट की। तो अभी हमने समझ लिया सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जजमेंट को। अब हम समझते हैं लॉ के बारे में। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी कानून ही होती है, लेकिन सेक्शन की तरह हम इसको समझेंगे कि हमारे लॉज में सेक्शन कौन-कौन है जो इस तरह की बात करते हैं। सबसे पहले हमारे पास सेक्शन आता है section 297 of Indian penal code, यानी कि आईपीसी। ये सेक्शन बात करता है ट्रेसपास ऑन बरियल प्लेसेस, मतलब कि जो शमशान घाट हैं या फिर जहां पे मुर्दों को दफनाया जाता है, अगर वहां पे कोई कब्जा करता है, अगर वहां पे कोई ट्रेसपास करता है, उसको जो है वो एक क्राइम माना गया है। अगर कोई डिसरिस्पेक्ट शो करता है डेड बॉडीज को, तो उसको भी यहाँ पे अपराध माना गया है। अगर कोई भी पर्सन ऐसा काम करता है, इनडिग्निटी शो करता है डेड बॉडीज के लिए, तो उसको एक साल की सजा, फाइन या फिर दोनों हो सकते हैं। नेक्स्ट सेक्शन हमारे पास आता है सेक्शन 404 आईपीसी। ये बात करता है dishonest misappropriation of property of deceased person. अगर कोई भी पर्सन, जो पर्सन मर गया है, मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी के साथ कोई छेड़खानी करता है, उसकी मिस अप्रोप्रिएशन करता है बाय डिसऑनेस्ट इंटेंशन, तो उसको भी जो है वो एक क्राइम माना गया है। उसको 3 साल की सज़ा, फाइन या फिर दोनों हो सकते हैं। इसके बाद हमारे पास सेक्शन आता है आईपीसी का सेक्शन 499। ये बात करता है डेफेमेशन की। अब आप यहाँ पे बोलेंगे कि सर डेफेमेशन तो लिविंग पर्सन के लिए होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर जो पर्सन डिजीज्ड है, जो पर्सन की डेथ हो गई है, मर गया है, अगर मरने के बाद भी कोई भी पर्सन उसकी रेपुटेशन को हार्म पहुंचाता है तो वो भी डेफेमेशन के अंदर काउंट होता है। ये बात इस सेक्शन के अंदर की गई है, तो उसको वहां पे सजा हो सकती है। इसके बाद हमारे पास सेक्शन आता है सेक्शन 503 ऑफ आईपीसी। वो बात करता है क्रिमिनल इंटिमिडेशन की। अगर डिजीज पर्सन की रेपुटेशन को हार्म पहुंचाने की कोई धमकी किसी को देता है तो वो भी उसके अंदर काउंट होता है, उसको भी क्राइम माना गया है, तो उसको भी सेक्शन के तहत सज़ा हो सकती है। तो आपने समझ लिया इस वीडियो के अंदर कि जो डेड बॉडीज़ की क्रीमेशन है उनका जो बरियल है वो उनके धार्मिक आधार पे होना चाहिए। अगर उनको दफनाया जाता है तो उनको दफनाया जाएगा, अगर उनको जलाया जाता है तो उनको जलाया जाएगा। तो यही था दोस्तों इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कोई क्वेश्चन इंक्वायरी है तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.